जेएमएम के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने विधायकों के हैदराबाद शिफ्ट करने के सवाल पर कहा कि बीजेपी कहां तक जा सकती है, इसका अंदेशा लगाना बड़ी मूर्खता होगी। उनसे सरकार और सरकार के चुनौतियों को लेकर इन्हीं मुद्दों पर बातचीत की हमारे संवाददाता राकेश ने।
मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के नेतृत्व में राज्य में नई सरकार का गठन हो चुका है। हालांकि अभी सरकार के समक्ष कई चैलेंजेस हैं। हमारे साथ इस तमाम मुद्दों पर बातचीत करने के लिए पार्टी के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य, पार्टी के थिंक टैंकर। दादा, पहले तो बधाई नई सरकार को लेकर।
आपको बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद। जिस प्रकार से राज्य की जनता, उन तक संदेश पहुंचाने वाले आप लोग जिस प्रखरता के साथ इस कड़ाके की ठंड में भी देर रात तक डटे रहे, पल पल की चीज़ों से लोगों को अवगत करवाते रहे। संघर्षशील, जो संघर्ष से निकला हुआ व्यक्ति है, जो तप तपाया हुआ व्यक्ति है, वो आज इस राज्य का मुख्यमंत्री बना।
दादा, 24 घंटे जो विलंब हुए राजभवन के तरफ से, थोड़ी बेचैनी बढ़ रही थी Jharkhand मुक्ति मोर्चा की।
क्योंकि आज शपथ ग्रहण हुआ है, नई सरकार का आज पहला दिन है और आज दो तारीख भी है। दुम, दुमका में हमारा स्थापना दिवस पैंतालीसवां है। पहली बार गुरुजी वहां पर जा नहीं पा रहे हैं पैंतालीस सालों में, और उसके बाद जो उनका जो नरेशन था उस पर काम शुरू हुआ। लेकिन कहता है ना कि जब आपकी नीयत साफ हो तो आपके लक्ष्य साफ हो, स्पष्ट हो, तो फिर बाधाएं बहुत ज़्यादा सामने नहीं आ पाती है।
दादा, अभी फ्लोर टेस्ट भी होना है और जो जानकारी निकल कर आ रही है कि 5 और 6 दो दिन का विशेष सत्र और इसी दिन फ्लोर टेस्ट भी होगा। आप लोग आश्वस्त हैं फ्लोर टेस्ट को लेकर? आपके तमाम विधायक गठबंधन के सब एकजुट? इन
कंफर्टेबली, मैं तो कह रहा हूँ ना आपको 47, और ये 47 मोर देन सफिशिएंट होता है। लोग हमारे बहुमत की बात ना करें, लोग पूछे कि एनडीए के पास कितने लोग
सवाल ये भी उठ रहे हैं ना कि आप जब इतने कॉन्फिडेंट हैं फिर अपने विधायकों को हैदराबाद भेजने की जरूरत क्यों आन पड़ी? क्या अभी भी कोई डर है क्या जेएमएम को टूट फूट को लेकर?
हैं। राकेश, भाजपा किस स्तर पर जा सकती है इसका अंदेशा लगाना आज के दिन में मतलब सबसे बड़ी मूर्खता होगी। आपने देखा होगा जिनके लिए ताले बंद थे, पूरे चार घंटे में शपथ ग्रहण हो गया।
है मंत्रिमंडल का विस्तार भी होना है। जेएमएम की तरफ से क्या कोई रिसफल होगा या एज it is चेहरे रहेंगे? हालांकि ये सवाल सरकार का है, लेकिन संगठन कहीं ना कहीं महत्वपूर्ण हो जाता है इन विषयों पर।
देखिए, यही तो एप्रीहेंशन है कि लोग आज एक साथ हैं।
तो इसलिए थोड़ा सा सेंसिटिव सवाल है, हमसे ना पूछें तो मेरे सेहत के लिए अच्छी।
बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। कैमरामैन राजा के साथ राकेश कुमार, न्यूज़ 11 Ranchi.
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News 11 Bharat, सच है तो दिखेगा।